हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो देखो दोस्तों, हम लोगों ने स्टार्ट किया है हमारे चैप्टर नंबर एट को। इसमें हमारा लेक्चर नंबर वन कंप्लीट भी हो चुका है और ये है लेक्चर नंबर टू। तो इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारे बचे हुए टॉपिक्स है ना, उनको हम यहाँ पर कवर करेंगे, ठीक है। फर्स्ट लेक्चर में हमने स्टार्टिंग के सारी चीज़ें स्टडी कर ली थी, ठीक है। Economy क्या होता है, फिर उसके बाद यहाँ पर हमने समझा था ऑक्यूपेशन के बारे में, ठीक है। और हमने ये डायग्राम भी बहुत अच्छे से डिस्कस किया था, आप सभी लोग देख सकते हो इंडिया का कॉन्ट्रीब्यूशन इन जीडीपी और ब्राजील का कंट्रीब्यूशन, मतलब कितना कितना कंट्रीब्यूट करते हैं ये तीनों सेक्टर्स जीडीपी में, ये भी हमने समझा था। और कितनी पॉपुलेशन इंगेज्ड है, ये सब कुछ भी हमने डिस्कस कर लिया है। और ब्राजील में कैसे एग्रीकल्चर होता है, कहाँ कहाँ पर होता है, किस किस प्रकार की खेती की जाती है, ये सारी चीज़ें हम समझ चुके हैं। तो आइए अब हम बात करते हैं एग्रीकल्चर इन इंडिया, ठीक है। तो इंडिया का एग्रीकल्चर हम समझने वाले हैं, तो आइए अब मेरे साथ इसको स्टडी करने के लिए। तो देखिए बच्चों, इसमें क्या बताया जा रहा है कि unlike Brazil, India's agriculture contributes more towards GDP and also engage a larger chunk of population. यानी कहने का मतलब क्या है, देखो जैसे ब्राजील में हमने देखा था कि ब्राजील में जो हमारा वो वाला सेक्टर था, प्राइमरी सेक्टर यानी खेती वाला है ना, उसका जीडीपी में कंट्रीब्यूशन कम था और इंडिया में ज़्यादा था, ठीक है। और इंडिया में एक और बात है कि यहाँ पर ज़्यादातर जो पॉपुलेशन है ना, वो किस में एंगेज्ड है, प्राइमरी सेक्टर में ही एंगेज्ड है, ये भी हमने देखा था, ठीक है। इसीलिए तो हमारे इंडिया को क्या कहा जाता है दोस्तों, एग्रेरियन कंट्री कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, खेती का ही काम करते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूँ तो around sixty percent of the land in India is under in India is under cultivation, यानी कि मान लीजिए जैसे हंड्रेड परसेंट एरिया है ना, हंड्रेड हंड्रेड परसेंट लैंड, तो उसमें से सिक्सटी परसेंट लैंड पे क्या किया जाता है, खेती से रिलेटेड काम किया जाता है, ठीक है। अब ऐसा क्यों है कि हमारे यहाँ पे ज़्यादातर ये खेती ही की, मतलब खेती ही किया जाता है, क्योंकि हमारे यहाँ के क्लाइमेट एक तो अच्छा है, इसके अलावा जो लैंड है वो भी फर्टाइल है हमारे यहाँ पे, और जो आ, मतलब और जो भी चीज़ें चाहिए होती हैं अच्छे से प्लांट्स को ग्रो होने के लिए, क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए, वो सारी चीज़ें हमारे देश में मौजूद है। इसीलिए हमारे देश में बारहों महीने कोई ना कोई खेती तो की ही जाती है, ठीक है। देखते हैं ना हम लोग, जैसे अभी ठंडी का मौसम आ गया तो ठंडी के मौसम में अलग प्रकार की खेती की जाती है, ठीक है। गर्मी का मौसम आया या फिर बरसात का मौसम आया तो अलग अलग प्रकार की खेती, ऐसे करके बारह महीने हमारे यहाँ पे एग्रीकल्चर का काम होता है, ठीक है। तो देखिए इसके कारण क्या क्या हो सकते हैं, तो एक्सपांस ऑफ लेवल प्लेन्स, यानी कि हमारे यहाँ पे जो प्लेन एरिया है वो काफी ज्यादा है, इसके अलावा जो सॉइल है वो भी अच्छी क्वालिटी की है, ठीक है। और हाँ वही कल्टीवेट कल्टीवेबल लैंड है, यानी हमारे पास लैंड भी ज्यादा है, एंड वाइड क्लाइमेटिक वैरायटी, मतलब क्लाइमेटिक वैरायटी भी है हमारे यहाँ पे, ठीक है। अलग अलग प्रकार के सीजन आते रहते हैं और जब ये सीजन बदलते हैं तब जाके जो हमारे क्रॉप्स है वो भी हम बदल देते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद long growing season etcetera etcetera provide a strong base to agriculture. In India agriculture has been a long standing activity, ठीक है।
अब समझिएगा, यहाँ पे अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में जो मेनली है ना प्यारे दोस्तों, वो खेती किस प्रकार की की जाती है? सबसिस्टेंस। सबसिस्टेंस का मतलब क्या हुआ? सबसिस्टेंस यानी ये होता है ना कि आप इतना तो उगा ही लोगे कि आपका भरण पोषण अच्छे से हो जाए, आप अच्छे से खा पाओ, ठीक है, और रह पाओ, इतना तो हर कोई क्या करता है यहाँ पर उगा ही लेता है, है ना, अपने खेतों में। तो इसीलिए बोला गया है कि यहाँ पे मेनली जो एग्रीकल्चर है वो किस प्रकार का होता है? सबसिस्टेंस प्रकार का होता है, ठीक है। अब देखो इंडिया में कौन कौन सी चीजें उगाई जाती हैं, तो अगर मैं यहाँ पे सीरियल्स क्रॉप्स की बात करूँ, मतलब फूड क्रॉप्स की, तो मेजर फूड क्रॉप्स कौन कौन से हैं हमारे यहाँ पे, इसको आप नोट करना। राइस है, फिर वीट है भाई, और मेज है। हम्म, यहाँ पे आप देख सकते हो सॉर्गम। सॉर्गम का मतलब क्या होता है दोस्तों, तो इसका मतलब होता है ज्वार, ठीक है, इसको हम ना ज्वार कहते हैं, ये भी एक अनाज ही होता है। उसके बाद यहाँ पे मिलेट्स है, तो मिलेट्स भी क्या होता है, एक प्रकार का अनाज होता है, मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना। जैसे ज्वार होता है ना, उसी प्रकार से एक और यहाँ पे अनाज होता है जिसको हम कहते हैं बाजरा, ठीक है, तो वो है मिलेट्स, याद रहेगा। तो देख लीजिए, rice, wheat, maize, sorghum, millets are major food crops in India, ठीक है। और देखो हमारे यहाँ पे कमर्शियल जो क्रॉप्स है वो भी उगाए जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो टी, है ना, टी हम क्या करते हैं, उगाने के बाद उसको एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है, भेजते हैं दूसरे देशों में। फिर कॉफ़ी भी हमारे यहाँ पे उगाया जाता है, रबर भी उगाया जाता है भाई, और ये सभी हमारे यहाँ पे क्या है, कैश क्रॉप्स है, ठीक है। और फिर उसके बाद शुगर केन भी है, कॉटन की भी खेती की जाती है, जूट की भी खेती की जाती है। जूट क्या होता है, जूट से बनाया जाता है कुछ, ठीक है, जैसे हम लोग देखते हैं ना वो स्टेक टाइप का वो, ठीक है, etcetera are also produce. In India is also a major producer of variety of fruits and vegetables, यानी हमारे यहाँ पे फ्रूट्स भी उगाए जाते हैं, इसके साथ साथ वेजिटेबल्स भी उगाए जाते हैं। तो ये वाला जो पैराग्राफ है ना दोस्तों, this is the most important, और यहीं से आपके सवाल बन सकते हैं। आपसे पूछा जाएगा कि इंडिया में फूड क्रॉप्स क्या क्या है बताएंगे, फिर कमर्शियल क्रॉप्स कौन कौन से हैं इनके नाम बताएंगे, ठीक है, तो ये सब कुछ आपको बताना पड़ेगा। समझ में आया? चलो, तो हमने एग्रीकल्चर समझ लिया है। अब हम बात करेंगे फिशिंग इन इंडिया। अब इंडिया में भी फिशिंग की जाती है, बिल्कुल भैया की जाती है, ठीक है। तो आइए जरा हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। अब देखो स्टूडेंट, तो फिशिंग जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है in the economy of India. समझ में आया क्यों? क्योंकि फिशिंग की एक्टिव मतलब फिशिंग एक्टिविटी की वजह से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका जीवन चल पाता है, यानी उनके पास क्या है, रोजगार है, वो मछलियां पकड़ते हैं और फिर ले जाकर के बेचते हैं, जिनसे उनका घर चलता है। इसीलिए कहा गया है कि फिशिंग क्या है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है economy of India. India is one of the largest producer of fish, ठीक है, मतलब हमारे यहाँ पे हमारा जो इंडिया है ये क्या है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, किसके मामले में, फिशेस के मामले में, मामले में, ठीक है। हमारे यहाँ पे दोनों मरीन और इनलैंड दोनों प्रकार की जो फिशिंग है वो की जाती है। मरीन का मतलब क्या हुआ दोस्तों, जब हम समुद्र से क्या करते हैं, मछलियों को पकड़ते हैं तो वो मरीन हो जाता है। और इनलैंड यानी क्या होता है, जैसे कि जो हमारे देश के अंदर और भी जो रिवर्स हैं, ठीक है, लेक्स हैं, और हम क्या कह सकते हैं जो भी तालाब है और भी जो दूसरे वाटर बॉडीज है, ठीक है, जब उसमें से मछलियों को पकड़ा जाता है तो उसको हम कहते हैं इनलैंड फिशिंग, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे मरीन भी होती है और इनलैंड फिशिंग भी होती है, जबकि ब्राजील में बस वही हो रही थी मरीन वाली, ठीक है, उसमें इनलैंड नहीं था। अब समझिएगा, देखिए फिशरीज किसमें हेल्प करता है भाई, तो वो हेल्प करता है ऑगमेंटिंग फूड सप्लाई, है ना, मतलब फूड सप्लाई अच्छे से हो पाती है, एंड जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट। देखो भाई एम्प्लॉयमेंट भी ये जनरेट करता है, इसके अलावा रेजिंग न्यूट्रिशनल लेवल, ठीक है, ऐसा कहा जाता है कि जो ये खाते हैं उनको मतलब न्यूट्रिशन भी मिलता है, तो यस ये भी हो सकता है, एंड अर्निंग फॉरेन एक्सचेंज, यानी जब हम फिशेस को दूसरे कंट्री में भेजेंगे तो बिल्कुल हमारा फॉरेन एक्सचेंज भी क्या होगा भाई, वो भी बढ़ेगा, यानी वो भी हम अर्न करेंगे। तो ये सारी चीजें होती हैं। तो देखो फिशिंग का भी काफी योगदान है हमारे देश की economy में। अब यहाँ पे समझते हैं कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी फिशिंग आप देख सकते हो। तो fish forms an important part of the diet of many people living in the coastal areas. मतलब जो भी लोग कोस्टल एरियाज में रहते हैं दोस्तों, उनका अगर देखा जाए तो उनके खाने में ना फिश तो मतलब होता ही है। जैसे यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए बताऊं आपको वेस्ट बंगाल, ठीक है, वहां के लोग जो है आप देखोगे ज्यादातर लोग करके क्या खाते हैं, फिश खाते हैं, है ना, फिश वो लोग खाते हैं। मतलब जो भी कोस्टल एरियाज में रहने वाले लोग हैं ना, उन लोगों के डाइट में क्या शामिल होता है, फिश शामिल होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो, मैं अगर आपको बताऊं तो कहाँ कहाँ पर केरला हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, देखो इसका नाम तो सबसे पहले आया क्योंकि बंगाली लोग ना, मतलब आपको कोई ऐसा मिलेगा ही नहीं जो मछली ना खाता हो, मतलब जो भी सी सी फूड्स होते हैं ना वो पक्का से पक्का खाता रहेगा। जितना भी आप मतलब आप किसी को भी देख लेना, मेरे ख्याल से मैंने जितने भी बंगाली लोग देखे हैं ना, वो लोग फिश तो खाते ही हैं, ठीक है, और इसके अलावा और भी चीज़ें खाते हैं। फिर जो भी मान लीजिए ये निकलते हैं ना समुद्र से क्रैब्स, फिर वो प्राउंस होता है यानी कि झींगा, वो भी खाते हैं, लेकिन उसके साथ साथ फिश भी खाते हैं। फिश तो उनका समझ लो कि मेन ही है, है ना, उसके बिना तो वो रह ही नहीं सकते। फिर उसके बाद यहाँ पे उड़ीसा आ गया, आंध्र प्रदेश आ गया, ठीक है, तमिलनाडु, गोवा और Maharashtra, ठीक है। यहाँ के जो लोग हैं क्या खाते हैं, इनके डाइट में क्या शामिल होता है भाई, फिश शामिल होता है, ठीक है। और देखो हमारे पास कितना कोस्ट लाइन है, 7500 किलोमीटर का कोस्ट लाइन है, हम सभी को पता है। हमारे यहाँ पे जो मरीन फिशिंग है ना प्यारे दोस्तों, वो लगभग मान लीजिए 100% फिशिंग एक्टिविटी हो रही है ना, तो इसमें से 40% मरीन फिशिंग होती है, बाकी 60% क्या होता है भाई, इनलैंड फिशिंग होती है। 40% मरीन फिशिंग का मतलब क्या हुआ कि जो हमारे समुद्र वगैरह है उनसे ये 40% मछलियों को पकड़ा जाता है, जबकि इनलैंड यानी क्या, जो हमारे दूसरे रिजर्वॉयर्स हैं, वाटर बॉडीज हैं, उनमें से 60% मछलियों को पकड़ा जाता है और फिर उनको बेचा जाता है, और इस प्रकार से इनका जो बिजनेस है वो आ, किया जाता है, ठीक है। तो ये आप समझिएगा 40% है।
ठीक, ये मैंने आपको बता दिया। और इसके अलावा यहाँ पे और भी कुछ बातें आप लोगों को बताती हूँ। जैसे जो हमारे ईस्टर्न घाट है और वेस्टर्न घाट है ना प्यारे दोस्तों, वहाँ पर ये मरीन फिशिंग जो है वो हमें देखने के लिए मिलता है। तो आप यहाँ पे जरा नाम देखिएगा, ये देखो वेस्ट फ्रॉम कच्छ, कच्छ तो आपको पता ही है। फिर मालाबार से लेकर के, मालाबार कहाँ पर आता है, जैसे अगर मैं आपको इंडिया की बात करूँ, देखो ये हमारा इंडिया है ना, तो ये वाला जो यहाँ पे आप देखो देखोगे ना वेस्टर्न घाट, तो ये आपका मालाबार का कोस्ट होता है। और यहाँ पर जो आप देखोगे ना तो वो आपका कोरोमंडल का कोस्ट होता है, कोरोमंडल तट और ये मालाबार तट, यानी कि कोरोमंडल, देखो मालाबार से लेकर के कोरोमंडल तक आपको ये फिशिंग एक्टिविटी जो है वो देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। तो ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। और कौन कौन सी फिशेज आप देख सकते हो, है ना, तो देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, देखो सरडाइंस है, मैकरल आपको देखने मिलेगी, इसके अलावा बॉम्बे डक, फिर यहाँ पे देखो प्राउंस यानी कि झींगा। फिर ईस्टर्न कोस्ट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप कौन कौन से इंपॉर्टेंट फिशेस देखोगे, हॉर्स मैकरल देखोगे, फिर उसके बाद clupeids and silver bellies, okay. तो ये सारे फिशेस आपको वहां पर देखने के लिए मिलेंगे, कहाँ पर, कोरोमंडल से लेकर के मालाबार कोस्ट तक, ठीक है। चलो तो ये बात भी आपको समझ में आ गई। अब मैं आपको यहाँ पे एक और बात बताती हूँ, जैसे वो तो हमने मरीन फिशिंग देखी, अब जो इनलैंड फिशिंग है यानी कि फ्रेश वाटर फिशिंग, जैसे नदियों में या फिर तालाबों से जब फिशिंग की जाती है तो वो है फ्रेश वाटर फिशिंग। तो वो लगभग कितना किया जाता है, सिक्सटी परसेंट मैंने आप लोग को बताया ही। और कहाँ कहाँ से, रिवर से, कैनाल से, मतलब जो भी ये नहर वगैरह होते हैं ना, उसमें भी फिशिंग की जाती है। इसके अलावा जो इरिगेशन चैनल्स होते हैं, यानी जो बनाए रहते हैं किसके लिए, मेनली बनाए गए रहते हैं इरिगेशन के लिए, सिंचाई करने के लिए, उसमें भी मछलियाँ, क्योंकि पानी में मछलियों का जन्म होता है तो वहां से इनको मिल जाती है। इसके अलावा टैंक्स होते हैं, पॉन्ड्स होते हैं, लेक्स होते हैं, ठीक है। तो ये है आपका फ्रेश वाटर फिशिंग, ओके। तो ये जो आपका सिल्वर बेलीज है, है ना, silver bellies carp are major fresh water varieties, okay. ये मतलब फ्रेश वाटर वैरायटी का ये मुख्य है कौन, सिल्वर बेलीज, ओके। इस ये क्या है, ये आपका मछली का प्रकार है, ठीक है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि about sixty percent of the country's total fish production comes from the inland fisheries, okay. तो ये याद रखना है इसका परसेंट, हंड्रेड परसेंट हमारा फिश फिशिंग यहाँ पे हो रहा है, जिसमें से मरीन का योगदान कितना है, उसका कॉन्ट्रीब्यूशन है फोर्टी परसेंट का, और इनलैंड यानी फ्रेश वाटर का कितना है दोस्तों, सिक्सटी परसेंट का, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं माइनिंग इन इंडिया। हमने यहाँ तक समझ लिया, हमने फिशिंग भी देख लिया, एग्रीकल्चर भी, एग्रीकल्चर भी देख लिया। अब हम बात करते हैं इंडिया में जो माइनिंग की जाती है उसकी। तो देखो बच्चों, इंडिया में सबसे ज्यादा अगर मैं बताऊं तो माइनिंग आपको कहाँ पे देखने मिलेगा, ईस्ट वाले साइड में देखने मिलेगा। और वहां पर भी जो हमारा छोटा नागपुर प्लेटो है ना, वहां पे आप देखोगे छोटा नागपुर प्लेटो कहाँ पर है, ये आपको समझना बहुत जरूरी है। मैं ना आपको इस मैप में दिखाती हूँ, कहाँ गया हमारा मैप, ये अरे आजा भाई, कहाँ भाग रहा है।
हाँ ये देखो, छोटा नागपुर प्लेटो मैं आपको अगर दिखाऊं तो ये रहा हमारा छोटा नागपुर प्लेटो, ठीक है, जो कि बहुत फेमस है फॉर माइनिंग एक्टिविटी, क्योंकि यहाँ पर ना काफ़ी ज़्यादा मिनरल्स आपको देखने के लिए मिलेंगे और यहाँ पर इसीलिए कौन सा वाला काम किया जाता है, माइनिंग का काम किया जाता है ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पे हमें अलग अलग प्रकार के जो मिनरल्स हैं वो मिलते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आइए जरा देखते हैं कि कौन कौन से पार्ट में क्या क्या लगे हुए हैं माइनिंग के रिलेटेड। तो Chota Nagpur plateau in India is big store house of different minerals, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, ठीक है। Mining is the main occupation of the people there, तो इसीलिए अब क्योंकि वहां पे मिनरल्स मिल रहे हैं तो इसीलिए वहां के लोगों का मेन ऑक्यूपेशन है माइनिंग, ठीक है। एंड देखो coal is mine in Korba in Chhattisgarh, मतलब कोल कहाँ पे uh, निकाला जाता है माइनिंग से, तो कोरबा, छत्तीसगढ़ में जो कोरबा है वहां पर, ठीक है, और जो ईस्टर्न Maharashtra है वहां पर, ठीक है। फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूँ मिनरल ऑयल वेल्स आप कहाँ पे देख सकते हो, तो डिगबोई इन आसाम, आसाम में जो डिगबोई है वहां पर, और Mumbai high in Arabian sea, यानी जो आपका अरेबियन सी है ना ये वाला, यहाँ पर जो मुंबई हाई है उसमें भी आपको मिनरल ऑयल के जो वेल्स है वो देखने मिल जाएंगे, यानी वहां से मिनरल ऑयल नेचुरल गैस जो है उनको एक्सट्रैक्ट किया जाता है, मतलब निकाला जाता है। फिर कलोल एंड कोयली इन गुजरात, ठीक है, यहाँ पर भी आप मिनरल ऑयल के जो वेल्स है उनको आप देख सकते हो, ठीक है। फिर reserves of mineral oil and natural gas have been discovered at the mouth of river Godavari, यानी जो गोदावरी नदी है उसका जो मुहाना है जहाँ पे वो खत्म होती है, ठीक है, वहां पे भी आप देख सकते हो। क्या देख सकते हो दोस्तों, तो रिजर्व्स ऑफ मिनरल ऑयल, यानी मिनरल ऑयल नेचुरल गैस का रिजर्व वहां पे आपको देखने मिल सकता है, ठीक है। एंड स्टोन्स भी मिलते हैं हमारे यहाँ पे, देखिएगा मार्बल कहाँ पे मिलता है दोस्तों, राजस्थान में, और कड़प्पा कहाँ पे, आंध्र प्रदेश में। तो ये कुछ नाम है जो आपको ध्यान रखने हैं, आंध्र प्रदेश में कड़प्पा, राजस्थान में मार्बल, और आपको मिनरल ऑयल के वेल्स कहाँ कहाँ पे देखने मिलेंगे, डिगबोई इन आसाम और मुंबई हाई, मुंबई हाई, हाई का, अरे मतलब अरेबियन सी में जो मुंबई हाई है वो, फिर उसके बाद कलोल एंड कोयली इन गुजरात। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। चलो तो यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया। अब हम इंडस्ट्रीज की बात करेंगे, industries in Brazil and industries in India, ठीक है। तो चलो यहाँ पे हम पहले ब्राजील की बात कर लेते हैं कि ब्राजील में कौन कौन से इंडस्ट्रीज डेवलप हुई हैं और कौन कौन सी डेवलप हो, हो रही हैं, ये सब कुछ हम यहाँ पर थोड़ा समझते हैं। तो आइए लेट्स गेट स्टार्टेड। यहाँ पर देखिएगा, अगर मैं ब्राजील की बात करूँ तो यहाँ पर आपको ज़्यादातर कौन से प्रकार के इंडस्ट्रीज दिखाई देंगे, तो यहाँ पर आप ये सारे इंडस्ट्रीज देख सकते हो, आयरन की, स्टील की, है ना, स्टील प्रोडक्शन की, जहाँ पे स्टील प्रोडक्शन किया जाता हो। इसके अलावा ऑटोमोबाइल्स असेंबलिंग का, मतलब जहाँ पे क्या किया जाता है, जो ये होते हैं ना व्हीकल्स, है ना, ऑटोमोबाइल्स यानी व्हीकल्स ही तो, तो वो उनको क्या किया जाता है, असेंबल किया जाता है। इसके अलावा आपको पेट्रोलियम प्रोसेसिंग यूनिट भी आपको देखने मिलेगा, और इसके साथ साथ chemicals production and cement making factories आप देख सकते हो। Technological based industries have been the most dynamic in recent years, ठीक है। तो ये सब कुछ यहाँ पे डेवलप हुआ है।
ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर आप समझिएगा but have not out out based traditional industries, यानी कहने का मतलब क्या है, ये सब कुछ तो डेवलप हुआ है, ठीक है, लेकिन अब ऐसा नहीं है ये सारी चीजें डेवलप हुई तो ऐसा नहीं कि जो हमारे ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज हैं वो खत्म हो गए, वो भी हैं यहाँ पर, और इसके साथ साथ ये नई नई जो टेक्नोलॉजी आ रही है इनके ऊपर डिपेंडेंट भी इंडस्ट्रीज यहाँ पे डेवलप किए गए हैं, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आई। तो अब देखिएगा और भी यहाँ पे है इंडस्ट्रीज, तो फूड प्रोसेस, फूड प्रोसेसिंग जैसे कि यहाँ पे शुगर इंडस्ट्रीज आप देख सकते हो, कॉटन टेक्सटाइल, फिर सिल्क, उसके बाद वुलन, यहाँ पे यू नहीं आएगा, ठीक है। Woollen industries have developed well. Most large industries concentrated in the south and south east, यानी जो लार्ज इंडस्ट्रीज है वो ज़्यादातर करके आपको कहाँ पे देखने मिलेगी, साउथ वाले हिस्से में और साउथ ईस्ट वाले हिस्से में, यानी जो आपका ब्राजील है ना उसके नीचे यानी साउथ वाले हिस्से में, और जो साउथ ईस्ट है यानी इधर इधर, ठीक है, वहां पे आपको देखने मिलेगा। लेकिन अगर मैं नॉर्थ ईस्ट की बात करूं तो traditionally the poorest part of Brazil but it is beginning to attract new investment, यानी कि यहाँ पर भी, अ, जो नॉर्थ वाला हिस्सा है, है ना, हम्म, ब्राजील का, यहाँ पर भी क्या हो रही है, जो इंडस्ट्रीज है ना वो धीरे धीरे करके ग्रो हो रही हैं, मतलब धीरे धीरे करके विकास हो रहा है दोनों देशों में, यहाँ पर भी और हमारे यहाँ पर भी। तो ये इंडस्ट्रीज के बारे में हमने समझ लिया ब्राजील के, आप इसको देख लीजिएगा। चलो अब हम बात करते हैं इंडस्ट्रीज इन इंडिया, ठीक है। इंडिया में इंडस्ट्रीज कहाँ कहाँ पर है, किस किस प्रकार की हैं, है ना, तो इसमें थोड़ा ज्यादा है। ब्राजील का बहुत कम इंडस्ट्रीज थी, मैंने आपको बता दिया, बस इतने ही पैराग्राफ में दिया गया था, लेकिन इंडिया में इंडस्ट्रीज काफी ज्यादा है। तो आइए जरा हम देखते हैं, देखिए अगर मैं यहाँ पे इंडिया में इंडस्ट्रीज की बात करूँ दोस्तों तो क्या है, ये हाईली अनइवन है। अनइवन का मतलब क्या हुआ, इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है ना दोस्तों वो कैसा है, अनइवन है। जैसे मैं आपको बताऊं, वो इंडस्ट्रीज जो बेस्ड होंगी किसके ऊपर, जो फॉरेस्ट से चीजें मिल रही हैं। जैसे मान लीजिए एक ऐसी इंडस्ट्री है जो पेपर बनाने का काम करती है, तो मुझे एक बात बताओ, जो पेपर बनाने की इंडस्ट्री है वो हम कहाँ पर लगाएंगे, क्योंकि पेपर किससे बनता है, पेड़ों से बनता है, मतलब जो वृक्ष होते हैं, जो ट्रीज होते हैं उनसे बनता है। तो हम पेपर इंडस्ट्री वहीं पर लगाएंगे जहां पर हमें ट्रीज इजीली अवेलेबल हो, राइट। तो जो भी फॉरेस्ट एरियाज रहेंगे वहां पे हम जाकर के इंडस्ट्री लगाना पसंद करेंगे। वैसे ही मान लीजिए अगर मुझे शुगर की इंडस्ट्री लगानी है तो मैं कहाँ पे लगाना पसंद करूंगी, जहां पर मुझे गन्ना अच्छे से मिल पाता हो, क्योंकि गन्ना, गन्ने से क्या बनता है, शुगर बनता है, समझ में आ रहा है। वैसे ही मान लीजिए मुझे अगर कपड़े बनाने की फैक्ट्री लगानी है तो मैं वहां पे लगाना पसंद करूंगी जहां पे मुझे कॉटन मिले, है ना, कॉटन से धागा बनाते हैं फिर उससे कपड़ा बनाते हैं, आप सभी को मालूम है, है ना। यानी टेक्सटाइल इंडस्ट्री लगानी है, मतलब कोई भी इंडस्ट्री लगानी है तो हम पहले पूरा लोकेशन को अच्छे से समझेंगे, सोचेंगे और तब जाके इंडस्ट्री को सेटअप करेंगे। तो इसीलिए इंडिया में हम क्या देखते हैं ना, अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं इंडस्ट्रीज का, क्योंकि इंडिया में कुछ जगह ऐसे हैं जहां पर मतलब देखो कुछ जगह ऐसे हैं जहाँ पर आपको गन्ना ही गन्ना मिलेगा, कुछ प्लेसेस ऐसे हैं जहाँ पर आपको बहुत सारा मिनरल्स देखने मिलेगा। तो जहाँ पे मिनरल्स मिल रहा है वहाँ पे मिनरल वाली इंडस्ट्रीज हम लगाना पसंद करेंगे, ठीक है ना। तो इसीलिए ये बात स्टार्टिंग में ही बोल दी गई थी, राइट। आगे देखिएगा, this is so partly on account of uneven distribution of the necessary raw materials and power resources and partly due to the concentration of enterprises, financial resources and other necessary condition in large towns. यानी कहने का मतलब क्या है, देखो कहने का मतलब सीधा सा यही है कि जो मैंने आपको अभी बताया, इंडस्ट्रीज लगाते टाइम पे हम देखते हैं कि रॉ मटेरियल हमें मिल जाए, जो भी आ, मतलब रॉ मटेरियल हमें रिक्वायर होगा वो इजीली मिल जाए, है ना, ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा हमारा ज़्यादा न लगे, और हमारे पास बिजली की सुविधा भी होनी चाहिए, पानी भी होना चाहिए, अगर जो हम सामान बना रहे हैं उसको बेचने के लिए बाजार भी होना चाहिए, ये सब कुछ हम चेक करते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ो और समझो यहाँ पर कि झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, और फिर छत्तीसगढ़ के पास वाला इलाका और मध्य प्रदेश, है ना, और उसके बाद पार्ट ऑफ राजस्थान, यानी राजस्थान का कुछ हिस्सा, कर्नाटका और Tamil Nadu account for most of the reserves of metallic minerals. यानी कि यहाँ पर देखो मेटालिक जो मिनरल्स है ना दोस्तों वो ज़्यादा देखने के लिए मिलते हैं। मेटालिक मतलब वही मिनरल्स की बात की जा रही है, जैसे कि मैग्नीज हो गया, आयरन ओर, आयरन ओर हो गया, ठीक है, इसके अलावा और भी जो मटेरियल्स होते हैं वो उसकी बात की जा रही है, ठीक है। तो अब क्योंकि यहाँ पे मेटालिक मिनरल जो है वो ज़्यादा हमें देखने के लिए मिल रहा है, तो यहाँ पे कौन से टाइप की इंडस्ट्रीज लगाना लोग पसंद करेंगे, तो मेटालर्जिकल, ठीक है। मेटालर्जिकल मतलब क्या हुआ, जहाँ पे इन सब का यूज़ करके जो मिनरल्स है उनका यूज़ करके कोई नई चीज़ बनाई जाए, जैसे कि आयरन वाली इंडस्ट्री यहाँ पे ये लोग लगाना पसंद करेंगे क्योंकि आयरन और ईजिली मिल रहा है और आयरन और से आयरन को क्या किया जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है, ठीक है ना। तो आप ये सारी चीज़ें यहाँ पे समझ सकते हो। फिर यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो industries with almost steel, steel centres भी आपको सिचुएटेड यहाँ पर मिल जाएंगे। फिर यहाँ पे और कुछ बातें आप लोगों को बताती हूँ। देखो, availability of large quantities of coal and refractory materials along with the cheap power from the Damodar Valley Corporation and a number of thermal power, thermal power projects, ठीक है, has added to the advantages. मतलब कहने का क्या है, देखो किसकी वजह से यहाँ पर जो मेटालर्जिकल इंडस्ट्रीज है वो देखने के लिए मिलती हैं। तो देखो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी है, जैसे कि यहाँ पे लार्ज क्वांटिटी में कोल अवेलेबल है and refractory materials. Refractory materials का मतलब क्या हुआ, वही यहाँ पे ना आयरन ओर की ही बात की जा रही है। तो यहाँ पे ना आप कंफ्यूज मत होना, ये रिफ्रैक्टरी नाम सुनकर के आप ये मत सोचना कि फैक्ट्री का री कुछ हो रहा है क्या, नहीं, यहाँ पे आयरन ओर की ही बात की जा रही है। और इसके अलावा देखना जो दामोदर वैली कॉरपोरेशन जो है यहाँ पे जो मुख्य रूप से ये बनाई गई है, तो यहाँ पे जैसे जो दामोदर वैली है ना प्यारे बच्चों कॉरपोरेशन, राइट, तो वहाँ पे दामोदर जो है नदी है ना, तो वहाँ पर डैम बना करके वहाँ से क्या किया जाता है, पावर को प्रोड्यूस किया जाता है। तो यहाँ पे सस्ते में पावर वगैरह सब कुछ मिल जाता है, इसीलिए इनको और थोड़ा सा क्या मिल जाता है, फायदा मिल जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे ये सारी जो इंडस्ट्रीज है इनको डेवलप किया गया। पहली बात तो इनको रॉ मटेरियल मिल जाएगा ईजिली, और इसके साथ साथ इनको पावर भी मिल रहा है, बिजली भी मिल रहा है। तो आप बोलो क्या चाहिए, है ना, बिजली भी सस्ते में मिल जा रहा है तो कितनी अच्छी बात है।
ठीक, और समझिएगा, देखो राजस्थान की अगर मैं बात करूं तो Rajasthan has copper, lead and zinc. फिर कर्नाटका के पास क्या है बच्चों, has steel, manganese and aluminium. और तमिलनाडु में क्या है दोस्तों, एल्यूमिनियम मेटल इंडस्ट्रीज। यानी अब देखो ये बातें आपको अंडरलाइन करके रखनी है कि राजस्थान में कौन सी इंडस्ट्री, कॉपर की इंडस्ट्री आप देख, आपको देखने मिल जाएगी, लीड और जिंक की। फिर कर्नाटका में स्टील और मैंगनीज एंड एल्यूमिनियम, और तमिलनाडु में एल्यूमिनियम मेटल इंडस्ट्रीज आप लोग देख सकते हो, ठीक है। फिर हमारे यहाँ पे इतना ही नहीं, मेटालर्जिकल इंडस्ट्रीज तो है ही, लेकिन इसके साथ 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 हमारे यहाँ पे एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज भी हैं, क्योंकि हमारा जो इंडिया है वो है हमारा एग्रेरियन कंट्री, तो हमारे यहाँ पे agro based agro based industries तो होंगी ही, है ना। तो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज कौन कौन सी है जरा मुझे बताना। तो चलो अभी के अभी जाओ और कमेंट सेक्शन में मुझे एग्जाम्पल्स बताओ एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज की, ठीक है। तब तक मैं आपको ये एक्सप्लेन करती हूँ। आइए देखते हैं। अरे आ जाओ भाई, यहाँ पर देखो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज इंक्लूडिंग कौन कौन से हैं, देखो कॉटन इंडस्ट्री हो गई, फिर जूट की इंडस्ट्री हो गई, शुगर की इंडस्ट्री हो गई, है ना। मतलब ये एग्रीकल्चर के ऊपर ही तो बेस्ड है, समझ में आया। अगर कॉटन नहीं मिलेगा तो वो इंडस्ट्री कैसे चलेगी, अगर शुगर केन नहीं मिलेगा तो शुगर वाली इंडस्ट्री कैसे चलेगी, है ना। तो ये सब कुछ यहाँ पर आ, हम लोग क्या करते हैं, डेवलप करते हैं। कहाँ पे डेवलप करते हैं भाई, जहाँ पर हमें raw material easily available available हो जाए, यानी जहाँ पर ये प्रोड्यूस किया जाए। जैसे कि गन्ने की हम इंडस्ट्री कहाँ पे लगाना चाहेंगे, जहाँ पे गन्ना प्रोड्यूस होता हो, ठीक है। और फिर उसके बाद अगर मैं यहाँ पे फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज की बात करूँ, ये तो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज हो गई। फिर जो फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज होती है, जैसे कि पेपर मिल हो गया, प्लाईवुड का इंडस्ट्री, फिर मैचेस का माचिस जो होता है, फिर उसके बाद रेजिन्स एंड लाख। देखो रेजिन्स और लाख ये ना हमें जंगलों से मिलते हैं, ठीक है, इसकी भी इंडस्ट्रीज होती है, बराबर। तो ये सब कुछ हम कहाँ पे लगाना चाहेंगे, जहाँ पे हमें इजीली रॉ मटेरियल मिल जाए, यानी जंगल वाले एरिया साइड में हम इसको लगाना पसंद करेंगे, ठीक है। फिर जो कोस्टल बेल्ट है प्यारे बच्चों, Kerala has a heavy concentration of coir, copra and fish canning industries. यानी जो कर्नाटका का कोस्टल बेल्ट है, मतलब कर्नाटका है और वहां पे जो कोस्टल वाला इलाका है, कोस्टल वाला, वहां पर आप कौन कौन सी इंडस्ट्रीज देख सकते हो, तो कोयर और कोपरा का। कोयर का मतलब क्या हुआ, जो आपका नारियल होता है ना दोस्तों, तो नारियल का जो छिलका होता है ऐसे मिट्टी कलर का, है ना, तो उसका यूज करके बनाया जाता है ये कोयर, यानी हम इसको कह सकते हैं रस्सी जैसा कुछ, ठीक है। फिर ये कोपरा, कोपरा यानी कोपरा भी उसी से रिलेटेड है, है ना, उसी से कुछ बनाएंगे, वही नारियल से ही, तो वहां पे आप देख सकते हो। इसके साथ साथ fish canning activity, fish fish canning industries, यानी फिश कैनिंग का मतलब क्या होता है, ये एक प्रोसेस होता है जिसके थ्रू, जैसे हम देखते हैं ना, आप कोई चिप्स खरीदते हो तो जब आप चिप्स खरीदते हो ना तो उसमें पूरी हवा भरी रहती है, तो हवा भरने का कारण क्या है, उसको पूरा एयर मतलब एयर ऐसा क्यों पैक किया जाता है कि उसमें हवा भी ना जाए, क्योंकि वो खराब ना हो, इसीलिए ऐसे ही पैक किया जाता है ना। ठीक उसी प्रकार से अगर फिशेज हैं उनको अच्छे से प्रिजर्व करके रखना है, वो ज़्यादा दिन तक चल पाए, तो उनको क्या करना पड़ेगा, अच्छे से एयर कंटेनर डिब्बे में रखना पड़ेगा, है ना, टाइट करके। तो वो होता है फिश कैनिंग एक्टिविटी, यानी फिशेस को अच्छे से पैक करके रखा जाता है, फिर उसको अलग अलग जगह पे सप्लाई किया जाता है। तो ये सब कुछ आपको मिल जाएगा the coastal belt of Kerala पर, ठीक है। चलो खत्म नहीं हुआ, अभी है, सुनो।
आप सोचो खत्म हो गया ना भाई, बाकी है, सुनो। यहाँ पे अगर मैं कोयले की बात करूँ, कोयले जो कि गुजरात में है, डिगबोई कहाँ पर है भाई? असम में है। फिर नूनमती और ये क्या है? बोंग गाय बोंगांव, ठीक है। Refineries are situated close to the petroleum producing areas and Mathura and Barauni refineries in the interior away from the coast and oil producing areas. यानी कहने का मतलब क्या है, ये जो मैंने आपको नाम बताया ना, यहाँ पर क्या है दोस्तों, तो यहाँ पर है रिफाइनरीज, मतलब जहाँ से वो जो पेट्रोलियम होता है ना उसको रिफाइन किया जाता है, तो ये वाले इंडस्ट्रीज आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। और मथुरा एंड बरौनी में आपको क्या मिलेगा, refinery refineries in the interior away from the coast and oil producing areas, ठीक है, जहां पर ऑयल प्रोड्यूसिंग एरियाज है वहां पे। And the distribution of cement industry, cement industry आप कहाँ पे देखोगे, सीमेंट का जो रॉ मटेरियल होता है जहाँ पे ये अवेलेबल होगा वहां पे आप सीमेंट इंडस्ट्री भी देख सकते हो, है ना। सीमेंट इंडस्ट्री मैंने एक बार देखी थी, मुझे याद है, एक बहुत बड़ा सा पहाड़ था, वहीं पे उन लोगों ने पूरी सीमेंट की इंडस्ट्रीज लगाई थी, जहाँ पे बहुत बड़े बड़े मशीन लगे थे और वहाँ से वो सीमेंट बनाया जा रहा था, और वहाँ पे इतना सीमेंट उड़ेगा ना, मतलब आप ना वहाँ पे जाना भी पसंद नहीं करोगे, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, आगे कुछ और बातें करते हैं। तो गुजरात, राजस्थान और Tamil Nadu produce the bulk of salt in the country, यानी ये कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जो प्रोड्यूस करते हैं नमक, है ना, देश का नमक। देखो गुजरात, राजस्थान और तमिलनाडु, और समझिए इतना ही नहीं, अभी और है, सुनो। Mechanical mechanical engineering, electricals, automobiles, fertilizers and numerous consumer industries which show little bias for a raw material have come up all over the country with heavier concentration near big cities. यानी कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब सीधा सा है, जैसे हमने वहां पे देखा एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज देखा, ठीक है, फिर हमने फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्री देखा, ये भी देखा। कहाँ पे हम लगाएंगे, जहाँ पे रॉ मटेरियल इजीली अवेलेबल हो। सीमेंट वाली इंडस्ट्री हम कहाँ पे लगाएंगे, जहाँ पे सीमेंट का जो रॉ मटेरियल है वो अवेलेबल हो। और इसके अलावा और हमने क्या देखा था कि हम मेटालर्जिकल इंडस्ट्रीज कहाँ पे लगाएंगे, जहाँ पे मेटल्स और मिनरल्स क्या हो अवेलेबल हो, ठीक है। अब देखो कुछ ऐसे भी इंडस्ट्रीज है ना जो जो ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं होती है एग्रीकल्चर के ऊपर, या फिर और भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं, है ना, जिसके ऊपर वो डिपेंडेंट नहीं होती है। जैसे मैं आप लोगों को बताती हूँ, ऑटोमोबाइल हो गया, ये फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, ठीक है, फिर उसके बाद फर्टिलाइजर्स और भी जो कंज्यूमर गुड्स है, ठीक है, जो प्रोड्यूस किए जाते हैं, जो ना ज़्यादा मतलब ज़्यादा ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं होते रॉ मटेरियल के ऊपर, राइट। तो ये जो सारे टाइप के इंडस्ट्रीज है ना दोस्तों, ये आपको पूरे देश में फैले मिल जाएंगे कहीं ना कहीं। और ये जनरली कहाँ पर आ, मतलब किए जाते हैं, तो ये concentration near the big cities, ठीक है, मतलब जो बिग सिटीज होते हैं वहाँ पर। समझ में आया आप सभी लोगों को, यानी मुंबई और दिल्ली जैसे इलाके में, यानी ये ज़्यादा रॉ मटेरियल के ऊपर डिपेंड नहीं होता, ये बस अपना काम करते हैं बिंदास, इनको कोई टेंशन वाली बात नहीं है कि रॉ मटेरियल चाहिए तो हम गुड्स को प्रोड्यूस करेंगे, ऐसी कुछ नहीं। तो ये वाली जो इंडस्ट्री होती है ना दोस्तों, तो ये आपका पूरे कंट्री में आपको फैला हुआ मिल जाएगा। ठीक है, चलो तो यहाँ पर हमने क्या किया, बिल्कुल यहाँ पे हमने इंडिया का एग्रीकल्चर, फिशिंग, इंडस्ट्रीज और सब कुछ हमने समझ लिया है। ब्राज़ील की भी इंडस्ट्री, ब्राज़ील में ज़्यादा कुछ इंडस्ट्री थी नहीं तो बस एक ही पैराग्राफ में ख़त्म हो गया, हमारे यहाँ पे ज़्यादा थी तो हमने इसको देख करके समझ लिया। अब हम बात करेंगे हमारे अगले टॉपिक की, विच इज़ ट्रेड. तो बच्चे बताना ज़रा ट्रेड क्या होता है। याद है आप सभी लोगों को, हम लोगों ने क्लास नाइन्थ में पढ़ा था। तो buying and selling of goods and services is called trade. Trade किसको कहा जाता है? जो गुड्स एंड सर्विसेज का बाइंग एंड सेलिंग होता है। जैसे हमने सामान खरीदा, उन्होंने सामान बेचा, या फिर हमने सामान बेचा, उन्होंने सामान खरीदा, तो ये आपका क्या कहलाएगा दोस्तों? ट्रेड कहलाएगा। ठीक है, और इसके अलावा हम लोगों ने एक और कॉन्सेप्ट पढ़ा था which is balance of trade. याद है आप सभी लोगों को बैलेंस ऑफ ट्रेड हमने तीन टाइप्स के पढ़े थे। पहला था हमारा फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड, फिर दूसरा अनफेवरेबल था, तीसरा था हमारा बैलेंस्ड बैलेंस ऑफ ट्रेड। ठीक है, तो फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड कब होता है मैं आपको बताती हूँ। देखो पहली बात तो ये है कि बैलेंस ऑफ ट्रेड का मीनिंग क्या होता है, तो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट जब दोनों का हम डिफरेंस निकालते हैं ना एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए और उनका वैल्यू हमें लेना है, ठीक है, that is your balance of trade. अब फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड का क्या होगा, जब आपका एक्सपोर्ट का वैल्यू ज़्यादा है, इंपोर्ट का वैल्यू कम है, यानी फॉरेन इनकम आपकी ज़्यादा हो रही है और आप कम कम चीज़ इंपोर्ट कर रहे हो, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने एक्सपोर्ट किया सौ रुपये का, आपने इंपोर्ट किया बस पचास रुपये का, मतलब पचास रुपये का आपको फ़ायदा हो गया, पचास रुपये फॉरेन इनकम आपके पास ज़्यादा है ना, तो इसीलिए ये कैसा आपका बैलेंस ऑफ ट्रेड होगा, तो ये होगा फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड। फिर अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है, जब हम इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं और एक्सपोर्ट इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं और एक्सपोर्ट कम करते हैं। जैसे मान लीजिए हमने इंपोर्ट किया सौ रुपये का, एक्सपोर्ट कितने का किया, बस हमने दस रुपये का ही किया, तो नब्बे रुपये हम चले गए घाटा में, यानी कि ये हो गया unfavourable balance of trade. Balance का मतलब क्या होता है, सौ रुपये का इंपोर्ट किया, सौ रुपये का एक्सपोर्ट किया, बात खत्म, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, यानी कि हम एकदम बराबर पे हैं, बैलेंस्ड है, राइट। तो ये तीन टाइप्स के बैलेंस ऑफ ट्रेड होते हैं। तो यहाँ पर देखो ये जो चार्ट आपको दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पर इंडिया और ब्राजील का एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दिया गया है, तो आप बताइएगा कि कौन सा फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड है और कौन सा अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड है, ठीक है। चलो आ जाओ देखते हैं। यहाँ पर देखो ये हो गया हमारा प्यारा इंडिया, ये हो गया ब्राजील, ठीक है। तो पहले हम इंडिया की बात करेंगे, एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट। देखो हमने क्या किया था, एक्सपोर्ट हमने इतना किया था, इंपोर्ट हमने इतना किया था भाई। देखो ये हो गया हमारा one lakh seventy eight thousand seven fifty one और ये two lakh eighty eight thousand three seventy two, मतलब हमारा जो इंपोर्ट है दोस्तों वो ज़्यादा है, एक्सपोर्ट कम है, यानी कि ये है अनफेवरेबल, गलत बात, गलत, ये हो जाएगा unfavourable balance of trade, because हमारा एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट क्या है दोस्तों कम है, इंपोर्ट ज़्यादा है, यानी हम ज़्यादा पैसा अपने कंट्री का दे रहे हैं लेकिन बाहर वाले का पैसा तो कम ही आ रहा है हमारे देश में, ये तो हमारे लिए घाटे वाली बात हो जाएगी, घाटे का सौदा हो गया, यानी कि हम हैं घाटे में, अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड। यहाँ पर भी देखो भाई अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड, ओ लो यहाँ पर भी, और 2012-13 में भी अनफेवरेबल ही है। यानी हमारा हर टाइम पे ज़्यादा, मतलब हम ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं और एक्सपोर्ट बहुत कम करते हैं, ठीक है। लेकिन ब्राज़ील तो भाई ये तो आगे निकल गया हमारे इस मामले में हमसे। इसका बैलेंस ऑफ ट्रेड जो है वो हर जगह ज़्यादा है, देख सकते हो आप सभी लोग, एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहा है, इंपोर्ट कम कर रहा है। फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड ये भी है, फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड, अरे भाई ये भी है और ये भी है, ठीक है। तो ब्राज़ील ज़्यादा हमसे थोड़ा सा आगे है, आप देख करके इसको समझ सकते हो, ठीक है। देखो सीधे से क्या होना चाहिए ना कि अगर मान लीजिए आपके देश में आ, मतलब आपका जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है अगर वो फेवरेबल है तब आप समझना आप फायदे में जा रहे हो, आपके लिए अच्छी बात है, है ना, क्योंकि हमारे यहाँ पे सारी चीज़ें अवेलेबल है तभी तो हम एक्सपोर्ट कर, कर पा रहे हैं। लेकिन अभी हम पीछे ही चल रहे हैं, आप देख करके इसको समझ सकते हो, पर धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, डोंट वरी, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं और ट्रेड के बारे में हम जरा समझते हैं कि इंडिया में किस प्रकार से ट्रेड किया जाता है, यानी कितना एक्सपोर्ट किया जाता है, क्या-क्या इंपोर्ट करते हैं और हमारे ट्रेडिंग पार्टनर्स कौन-कौन से हैं। वैसे हम ब्राज़ील का भी देखेंगे कि ये लोग कितना एक्सपोर्ट करते हैं, कितना इंपोर्ट करते हैं और इनके ट्रेडिंग पार्टनर्स कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं। देखिए Brazil is Brazil mainly export, Brazil क्या क्या एक्सपोर्ट करता है, ये सारे नाम से नाम आप याद रखिएगा। आयरन ओर, कॉफी, फिर cocoa, cotton, sugar, tobacco, oranges and bananas, okay. तो इतनी सारी चीजें ये एक्सपोर्ट करता है, यानी दूसरे देशों में भेजता है। फिर इंपोर्ट क्या क्या करता है दोस्तों, मशीनरी, केमिकल प्रोडक्ट्स, फिर fertilisers, wheat, heavy vehicles, mineral oil and lubricants, ठीक है। तो ये सब कुछ ये इंपोर्ट करता है, तो नाम याद रखिएगा, अगेन मैं बार बार बोल रही हूँ। और इसके ट्रेडिंग पार्टनर्स कौन कौन से हैं भाई, तो वो है जर्मनी, उसके बाद USA, Canada, Italy, Argentina and South Arabia. और कौन है दोस्तों, और है हमारा इंडिया, ठीक है। तो ये है इसके trading partners, Germany, USA, Canada, Italy, Argentina, South Saudi Arabia and India. Trade, यहाँ पे देखो, Trade makes up about 25% of GDP. See figure 8.5 below and compare it with India. देखो यहाँ पे इसका क्या दिया है, इंडिया ट्रेड और ब्राजील ट्रेड, मतलब कितना कंट्रीब्यूशन होता है जीडीपी में, तो आप इन दोनों को देख करके समझ सकते हो। जैसे कि अगर मैं बात करूं 1960 की, यानी कि 1960 की, है ना, तो यहाँ पे देखिएगा दोनों का कंट्रीब्यूशन कितना था। अगर मैं इंडिया के ट्रेड की बात करूँ तो इसका कंट्रीब्यूशन जीडीपी में देखो यहाँ पे 10 के ऊपर था और ब्राजील का ज़्यादा था। लेकिन दोस्तों दोस्तों देखो धीरे धीरे करके हम आगे बढ़े और ये देखो 2010 में आते आते हम हम एकदम उछाल पे हैं, यानी 50 है ना, 50 हो गया। लेकिन अभी जो ब्राजील है वो हमसे नीचे ही है। तो आप दोनों को कंपेयर करके बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को समझ सकते हो, ठीक है। चलो अब हम यहाँ पे बात करते हैं हमारे प्यारे भारत की कि हम क्या-क्या एक्सपोर्ट करते हैं और क्या-क्या इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो हम एक्सपोर्ट करते हैं चाय, चाय, आम, कॉफ़ी, स्पाइसेस, मसाले, है ना, हमारे, हमारा देश तो मसालों के लिए जाना जाता है, उनका देश कॉफ़ी के लिए जाना जाता है, तो हमारा देश मसालों के लिए जाना जाता है। ये फिर लेदर एंड लेदर गुड्स, फिर उसके बाद आयरन और cotton, silk textile, while it mainly imports. और हम क्या क्या इंपोर्ट करते हैं, ये तो सारे एक्सपोर्ट वाले हैं, हम क्या क्या इंपोर्ट करते हैं, पेट्रोलियम, मशीन्स, फिर उसके बाद मोती, पर्ल्स यानी क्या होता है, मोती, और प्रीशियस स्टोन्स, और गोल्ड और सिल्वर भी इंपोर्ट करते हैं। हाँ भाई हाँ, गोल्ड और सिल्वर भी इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट नहीं, हाँ इंपोर्ट करते हैं, सॉरी। फिर पेपर हो गया है ना, उसके बाद मेडिसिन, ठीक है। चलो हमारे ट्रेडिंग पार्टनर्स कौन कौन से हैं दोस्तों, तो हमारे ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं यूके, यूएसए, जर्मनी, और उसके बाद जापान, चाइना, रशिया एक्सेट्रा, ठीक है। तो ये सारे हमारे ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, एक्सपोर्ट क्या करते हैं, इंपोर्ट क्या करते हैं, ब्राजील और जर्मनी याद रखिएगा, और इसके ट्रेडिंग पार्टनर कौन कौन से हैं ये भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, आगे यहाँ पे कुछ और बात करते हैं। ये आ गया भाई ब्रिक्स, देख रहे हो, तो ये है पाँच कंट्रीज का ग्रुप, ठीक है, ग्रुप है पाँच कंट्रीज का। वो पाँच कंट्रीज कौन कौन सी है, इसका फुल फॉर्म बताऊँ आप लोगों को, बी फॉर ब्राजील, ठीक है, B for Brazil, R for Russia, Russia जो कि बहुत बड़ी कंट्री है, ठीक है, फिर उसके बाद इंडिया, उसके बाद यहाँ पे चाइना, और लास्ट में आ गया ये किसका झंडा दिखाई दे रहा है, बोलो किसका है, साउथ अफ्रीका। तो ये पाँच देश हैं, है ना, जिनका ग्रुप, इसको क्या कहते हैं हम लोग, ब्रिक्स कहते हैं, ठीक है। अभी जो ब्रिक्स है, जैसे मान लीजिए ये लोग क्या करते हैं, एक साथ मीटिंग करते हैं ट्रेडिंग के रिलेटेड, क्या क्या ट्रेड करना है, ओके, और कैसे करना है, ये सब कुछ ये लोग ना मीटिंग करते हैं। देखो through BRICS Brazil has open up a strategic partnership with India, there have been agreements for bilateral investment between India and Brazil, यानी इंडिया और ब्राजील में बायलैटरल इन्वेस्टमेंट्स का मतलब क्या हुआ, इंडिया भी ब्राजील में इन्वेस्टमेंट करेगा, ब्राजील भी करेगा, तो दोनों देशों के बीच में होती है ना ऐसे बातचीत, ठीक है, तो वो ब्रिक्स के माध्यम से ही हो पाती है। जैसे अभी देखो यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ, export import in million, million US dollar, US dollar में यहाँ पे एक्सपोर्ट इंपोर्ट दिया गया, इंपोर्ट फ्रॉम अभी देखना आप समझो भारत में हो, यहाँ पर देखो बताया गया import from Brazil and export to Brazil, यानी ब्राजील से हमने कितना इंपोर्ट किया और कितना एक्सपोर्ट किया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा ये वाला कलर हमें एक्सपोर्ट दिखाएगा, ये वाला कलर एक्सपोर्ट दिखाएगा, ये वाला इंपोर्ट दिखाएगा। तो हमने इंपोर्ट कितना किया था स्टार्टिंग में 2008 में इतना, ठीक है, और एक्सपोर्ट ज़्यादा किया था। फिर उसके बाद धीरे धीरे हम ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहे हैं, आप देख सकते हो। हमने ब्राज़ील से इंपोर्ट इतना किया था, एक्सपोर्ट एक मिनट एक मिनट, ये एक्सपोर्ट ज़्यादा किया था, इंपोर्ट हमने कम किया था, यानी हम प्लस पॉइंट पे ही चल रहे हैं, आप देख करके इसको समझ सकते हो, ठीक है। चलो तो ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी हैं। अब यहाँ पर ये लास्ट है ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन, जरा हम इसको देख लें। तो इसमें क्या बताया गया है, तो यहाँ पर बताया गया है जैसे इंडिया के कुछ चीज़ें, मतलब हमने क्या, क्या किया है, ब्राज़ील के कुछ इंडस्ट्रीज में इन्वेस्ट किया है और ब्राज़ील ने भी हमारे यहाँ पे इन्वेस्ट किया है। तो चलो देख लेते हैं कौन कौन सी इंडस्ट्रीज में हमने इन्वेस्ट किया है प्यारे दोस्तों। देखो Indian company set up industrial centres all over Brazil and invested lot of capital. कहाँ कहाँ पे इन्वेस्ट किया है? तो हमने इन्वेस्ट किया है, देखिए आईटी सेक्टर में, फार्मास्यूटिकल्स में, एनर्जी में, एग्री बिजनेस में, फिर उसके बाद माइनिंग और engineering and auto sectors. Brazil ने भी इन्वेस्टमेंट किया है, बिल्कुल, है ना, उसका भी फुटप्रिंट है, यानी फुटप्रिंट यानी क्या हुआ कि वो भी है हमारे इंडिया में, इसने भी इन्वेस्टमेंट किया है, ठीक है। कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी कंपनीज में, तो ऑटोमोबाइल्स में, आईटी में, mining, energy, biofuels, footwear sectors in India, ठीक है। चलो तो यहाँ पर आपका फाइनली ये चैप्टर खत्म होता है, थोड़ा सा लेंदी था, राइट, ओके। चलो यहाँ तक मैंने आपको बता दिया। आप ये भी समझ लीजिए कि ब्राजील में पहली बार जो कॉफी है ना वो कौन लेकर के आए थे, लगभग एक सौ, मतलब देखो Brazil has been the largest producer of coffee for the last 150 years, यानी 150 ईयर्स से ये लार्ज प्रोड्यूसर है कॉफी का। तो यहाँ पर कॉफी का जो प्लांट है वो कहाँ से आया था, तो ये इथोपिया मतलब वहाँ से आया था। It was first brought by brought to Brazil by some French settler, यानी जो फ्रेंच सेटलर्स लेके, मतलब फ्रेंच सेटलर्स जो थे वो लेकर के यहाँ पर आए थे और आकर के उन्होंने, उन्होंने पारा में इसकी खेती करनी शुरू की थी, यानी वहाँ पे वो लगाया था एटीन सेंचुरी में। और कॉफी का जो फार्म होता है उसको कहते हैं फेजांडेस, ठीक है, क्या कहते हैं, फेजांडेस कहते हैं। और जीएसटी तो आप सभी लोग जानते हो, गुड्स एंड सर्विस टैक्स होता है। मैथमेटिक्स में बहुत अच्छे से आपने पढ़ा भी होगा, अलजेब्रा का chapter number four which is financial planning, जिसमें जीएसटी तो हमारा मेन कॉन्सेप्ट था और वो तो मैंने पढ़ा ही दिया है, तो आपको मालूम ही होगा गुड्स एंड सर्विस टैक्स होता है जो 2017 में हमारे यहाँ पे लागू हुआ था, ठीक है, जबकि ब्राजील में तो पहले ही लागू हो चुका था, ठीक है। यस, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हम लोगों ने ये chapter finally economy and occupation इसको फिनिश कर लिया है। आई होप आपको सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ गए होंगे। तो देखो दोस्तों, इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, ठीक है। एक्सपोर्ट इंपोर्ट एवरीथिंग आपको बहुत अच्छे से सीखना होगा, तो बस अच्छे से रिवाइज कीजिए, क्वेश्चन आंसर्स की चिंता मत कीजिएगा, प्लेलिस्ट में जाओगे आपको सारे चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone.